Hello viewers, मैंने पिछले वाले वीडियो में जो कि हेक्साडेसिमल से बाइनरी कन्वर्शन था, गलती से लास्ट में मेरे मुंह से निकल गया था कि टोटल सोलह कन्वर्शन है, माफी चाहता हूं। टोटल बारह ही कन्वर्शन है, जिसमें मैंने ग्यारह कन्वर्शन बता दिया है। लास्ट कन्वर्शन आपका बचा हुआ है हेक्साडेसिमल से octal, hexadecimal से octal. मेरी गुजारिश है आप लोगों से कि पहले number system का जो भी सीरीज है, पहले वीडियो से आखिरी वीडियो तक देखें, गौर से देखें, एक एक चीज समझें, उस पर प्रैक्टिस करें, क्योंकि प्रैक्टिस नहीं करेंगे तो फिर कोई फायदा नहीं होने जा रहा है। और जब सारा कन्वर्शन आज आपके सामने आ जाएगा तो आप जो रिजल्ट लाएंगे एक नंबर को दूसरे में कन्वर्ट करके, तो फिर उस नंबर को वापस कन्वर्शन करने का भी आपके पास आइडिया होगा, अगर आपने वीडियो अच्छे से देखा होगा तो। इसलिए मैं बार बार बोल रहा हूं कि वीडियो देखें, ध्यान से देखें तो आसानी होगी। ठीक है, चलिए आते हैं मेन मुद्दा पर। यहाँ पे जो है टाइप वन क्वेश्चन है जो कि होल नंबर से रिलेटेड है, जिसको कि इंटीजर भी कहा जाता है। क्वेश्चन मैंने दे दिया हेक्साडेसिमल में ए फाइव बेस सिक्सटीन, बताइए इसका octal क्या होगा। अब जो लोग वे नंबर वन से बनाना चाहते हैं, जो कि एक सब्जेक्टिव वे है, उन लोगों के लिए पहला स्टेप तो हो जाएगा कि भैया पहले हेक्साडेसिमल से डेसिमल निकाल लो। तो ये रहा पोजीशन जीरो वन। चलिए आज मैं फिर से पोजीशन लिख दे रहा हूं, ये आपका पोजीशन ऑफ डिजिट्स है। ठीक है, तो क्या होगा, A A means ten, ten into sixteen to the power one plus five into sixteen to the power zero is equal to ten into sixteen plus five into one is equal to एक सौ साठ प्लस पांच is equal to एक सौ पैंसठ। ये आपका डेसिमल नंबर निकल गया। अब जो डेसिमल नंबर निकला आपको उसको octal में कन्वर्ट करना है, तो इस एक सौ पैंसठ को आप आठ से डिवाइड करेंगे, आठ दूना सोलह, बीस मर्तबा लगेगा, पांच रिमाइंडर बच जाएगा, बीस अट्ठे एक सौ साठ। अब फिर आठ से करेंगे, आठ दूना सोलह, चार बचेगा। ये रिजल्ट आपका आ गया two four five base eight हो गया। बहुत सिंपल है।
ठीक है। अगर इसके वे नंबर टू को देखा जाए, शॉर्टकट मेथड को, way number two, objective way, objective way, तो आपके पास नंबर क्या है, ए है, फाइव है। पांच का मतलब तो पांच ही है हेक्साडेसिमल में, ए का मतलब दस हो जाता है। ये दोनों आपका हेक्साडेसिमल नंबर है, हेक्साडेसिमल। पहले मैं इसको बाइनरी में कन्वर्ट करता हूं, ठीक है, आसान हो गया। तो बाइनरी में कन्वर्ट करने के लिए आपको चार चार का ग्रुप लगाना होगा, जो कि two to the power four बराबर सिक्सटीन होता है। तो पांच का वैसे तो वन जीरो वन में काम चल जाता है, देख लीजिए पांच का मैं निकाल दे रहा हूं, दो दूना चार एक जीरो वन जीरो वन, लेकिन ये लेकिन चूंकि चार में निकालना है तो एक जीरो यहाँ बैठाना होगा, डेसिमल की इधर का की बात है। चलिए ये हो गया। रही बात दस की, दस का देख लीजिए, दो बचे दस, जीरो, दो दूना चार एक, वन जीरो वन जीरो आ रहा है तो लिख देता हूँ one zero one zero, digit घटा भी नहीं। लेकिन ये जो आपका रिजल्ट आया, ये रिजल्ट आपका आया बाइनरी में, है ना, यहां वाई है, आई ऐसा लग रहा होगा। अब बाइनरी से आपको ऑक्टल में निकालना है तो two to the power three बराबर आठ होता है, मतलब तीन तीन का ग्रुप लगाना होगा, और ये डेसिमल से पहले वाला मैटर है एंटी क्लॉकवाइज, तो ये तीन का मैंने एंटी क्लॉकवाइज लगा दिया, इस तीन का मैंने वापस एंटी क्लॉकवाइज लगा दिया, यहां पे तीन तो बच नहीं रहा है, कोई बात नहीं, एक जीरो अपने मन से बैठा लेते हैं। अब देखिए वन जीरो वन, इस नंबर को देख रहा हूं मैं, वन टू फोर कट गया, ये पांच आएगा। ये नंबर आपका वन जीरो जीरो है, वन टू फोर कट गया, ये आपका चार आएगा। ये नंबर आपका जीरो वन जीरो है, वन टू फोर ये दोनों कट गया, ये आपका टू आएगा, मतलब आपका ये हो गया आंसर। देख लीजिए यहां से मिला लीजिए इस आंसर को, सेम है, है ना। तो ये आपका जो है टाइप वन conversion हुआ हेक्साडेसिमल से ऑक्टल में, ठीक है। मैं बार बार बोल रहा हूं कि आप लोग प्लीज number system का सारा सीरीज देख लें, सारा वीडियो देख लें। ये लास्ट कन्वर्शन है, इसके बाद कन्वर्शन से आप लोगों का की मुलाकात नहीं होगी, तो आप लोग बारहों कन्वर्शन को कर लें और उस पर अच्छे से प्रैक्टिस करें, और जहां पे भी दिक्कत हो कमेंट करें ताकि मैं उसके जवाब में फिर से वीडियो बना के भेज सकूं। अब रही बात टाइप टू की, तो चलिए टाइप टू से मैं शुरू करता हूं, जो कि रियल या फ्लोटिंग नंबर कहलाता है। आपके पास क्वेश्चन आ गया, मान लिया बी एट पॉइंट ए, ये दूं, चलिए कोई बात नहीं है, बेस सिक्सटीन ऑक्टल। तो अगर वे नंबर वन से आप बनाना चाहते हैं, जो कि अपने आप में एक तरह का सब्जेक्टिव वे है, तो आपको पहले दिए गए हेक्साडेसिमल नंबर से डेसिमल निकालना होगा। Position zero one minus one है, चलिए मैं यहां लिख दे रहा हूं, ये पोजीशन है। बी मीन से ग्यारह है, ग्यारह गुना सोलह पर पावर एक प्लस आठ गुना सोलह पर पावर जीरो प्लस ए मतलब दस गुना सोलह पर पावर माइनस वन। बहुत दिक्कत है, इसीलिए ऐसा लेना नहीं चाह रहा था। खैर, ग्यारह गुना सोलह प्लस आठ गुना एक प्लस दस गुना वन बाई सिक्सटीन, ये आपका हो गया एक सौ छिहत्तर। सोलह दहा का एक सौ साठ और उसमें सोलह जुट गया, एक सौ छिहत्तर प्लस आठ। अब यहां दो से पांच मरतबा काटिए, दो से आठ मरतबा काटिए, तो प्लस हो गया फाइव बाई एट। अब हम लोग ऐसा करते हैं कि आठ से पांच को डिवाइड करते हैं, पॉइंट जीरो आठ छह अड़तालीस, दो बचा जीरो, आठ दूना सोलह, चार जीरो, आठ बचे चालीस। कंफर्म है ये पॉइंट सिक्स टू फाइव आएगा। तो ये आपका आ गया इक्वल्स वन, आठ और छह चौदह है, चार हाथ में रहा एक, सात एक आठ, एक सौ चौरासी पॉइंट सिक्स टू फाइव। ये जो नंबर है ये आपका डेसिमल नंबर निकला। अभी खुश होने की बात नहीं है, ये कैसे निकला ये यहाँ पता है, अभी मैं उसको मिटा नहीं रहा हूं। अब जो डेसिमल नंबर आया आपको उससे ऑक्टल निकालना है, खैर ऑक्टल ही निकालना है। तो एक सौ चौरासी पॉइंट सिक्स टू फाइव में से इंटीजर को आपने अलग कर लिया और फ्रैक्शनल पार्ट को आपने अलग कर लिया। अब ये जो एक सौ चौरासी है ऑक्टल में निकालना है, आठ से डिवाइड कीजिए, आठ दूना सोलह, कितना बचा दो, आठ तिया चौबीस, जीरो, आठ दूना सोलह कितना बचा सात, ये तो हो गया। Zero point six two five into eight क्या आएगा रिजल्ट, आठ बजे चालीस के जीरो, हाथ में रहा चार, आठ दूना सोलह, चार बीस, दो, आठ छह अड़तालीस और दो पचास। Thank God कि पांच आया।
एक ही बार में जीरो हो गया, ये ऊपर से उठा लेते हैं। तो रिजल्ट क्या आया, two seven zero point five base eight answer. लेकिन फिर भी अच्छा खासा समय किल हो गया आप लोगों का, नहीं? अगर इसको हम लोग वे नंबर टू से बनाएं, ऑब्जेक्टिव वे से बनाएं, तो क्या होगा? मेरे पास हेक्साडेसिमल नंबर दिया हुआ है बी एट पॉइंट ए। चलिए ए का मतलब तो दस होता है, ये तो पता है। आठ का मतलब तो आठ ही होता है, बी का मतलब इलेवन हो जाता है, बीच में यहां पॉइंट। अब चूंकि आपको हेक्साडेसिमल से मतलब सोलह से बाइनरी में कन्वर्ट करना है तो चार चार के ग्रुप में तोड़ना होगा, तो टेन का वन जीरो वन जीरो आएगा, आप लोग देख लीजिएगा, बहुत बार मैंने निकाल के दिखा दिया है। आठ का वन जीरो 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 आएगा, ये डॉट है, जीरो नहीं पढ़ लीजिएगा। ग्यारह का आठ दो दस एक ग्यारह आएगा, ठीक है। अब आपको इसको ऑक्टल में कन्वर्ट करना है, तो ऑक्टल में मैंने बताया था कि डेसिमल अगर आपको बाइनरी से ऑक्टल में कन्वर्ट करना है तो तीन तीन का ग्रुप लगाना होगा, डेसिमल से पहले एंटी क्लॉकवाइज, डेसिमल के बाद क्लॉकवाइज। तो ये एंटी क्लॉकवाइज मैंने लगा दिया, यहां भी तीन का बन गया, ये भी एंटी क्लॉकवाइज, यहां तीन का बन जाता लेकिन एक डिजिट घट रहा है तो जीरो बैठाने में कोई दिक्कत नहीं है। यहां क्लॉकवाइज ये मैंने बैठा लिया। अब इस जीरो को मैं चाहूं तो छोड़ भी सकता हूं क्योंकि दो जीरो बैठाने के बाद रिजल्ट आफ्टर ऑल जीरो ही आने वाला है, ठीक है। अब क्या होगा, ये जीरो हो जाएगा, वन टू फोर ये थ्री हो जाएगा, ये भी थ्री हो जाएगा, पॉइंट वन टू फोर ये फाइव हो जाएगा। ऑक्टल निकालना है ना, बी इलेवन, ऐसा कैसे आ रहा है टू सेवन जीरो, ऐसा आने का तो कोई चांस बनता नहीं है। एक बार फिर से मैं ट्राई करता हूँ, एक मिनट। क्वेश्चन मेरा क्या है, बी एट पॉइंट ए है, ए का मतलब दस है, आठ का मतलब आठ है, ग्यारह का मतलब ग्यारह है। हेक्साडेसिमल नंबर है, बाइनरी में निकालना है, वन जीरो वन जीरो होगा, पॉइंट आठ, वन जीरो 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 होगा, ग्यारह का आठ दो दस एक ग्यारह होगा। तो अगर मैं यहाँ ये तीन का ग्रुप बना लूं, ये तीन का ग्रुप बना लूं और यहाँ ये तीन का ग्रुप बना लूं, यहाँ ये तीन का ग्रुप बना लूं क्लॉकवाइज और ये तीन का ग्रुप यहाँ बना लूं, कोई फायदा ऐसा है नहीं। जीरो वन टू मतलब थ्री, यहाँ एक जीरो लगा देता हूँ, one two three point one two four, ये फाइव आएगा और ये तो जीरो ही आएगा, मतलब कि थ्री थ्री जीरो ऐसा आ नहीं रहा है। कहाँ गड़बड़ाया मामला? तीन तीन का ग्रुप सही है, एक का दस आ रहा है, एट का एट आ रहा है, वन टू फोर एट सही है, इलेवन, इलेवन का one one two four eight, ओ मामला यहाँ गड़बड़ा रहा है, रुकिए। इलेवन का वन टू फोर एट, आठ दो दस एक ग्यारह। तो अगर ये मैं यहाँ ऐसे कर रहा हूँ, ये ग्रुप बना रहा हूँ और यहाँ एक जीरो बैठा के, तो ये मेरा वन टू फोर सेवन आ जा रहा है, सही बात है, और ये टू आ रहा है, मैं ही गड़बड़ था। तो ये आपका रिजल्ट क्या आ जा रहा है, two seven zero point five zero base आठ, या आप इसको लिख सकते हैं two seven zero point five base आठ। देखिए कभी कभी ऐसा होता है, कैलकुलेशन में बहुत ध्यान देना है ऑब्जेक्टिव वे में, थोड़ा सा गड़बड़ होता है। देखिए कैसे मैं भी मिस कर रहा था, है ना। इसीलिए आप लोगों से गुजारिश है कि आप लोग number system का, अब तो मैंने बारहों कन्वर्शन डाल दिया है, तो number system के सारे कन्वर्शंस के वीडियोस को वन बाय वन देखें, एक बार, दो बार, तीन बार, चार बार, जब तक समझ में नहीं आता है। और जहां भी प्रॉब्लम हो प्लीज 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 कमेंट करें ताकि मैं उस पर भी वीडियो डाल सकूं। मेरा ये प्रयास है कि साइबोटेक एजुकेशन ग्रुप जो यूट्यूब का चैनल है उसके थ्रू मैं नवादा वासियों को और नवादा के बाहर वाले लोगों को भी जो है कंप्यूटर फंडामेंटल्स एक्चुअली चीज़ क्या है और भी बहुत सारे टॉपिक्स है जिसके ऊपर मैं वीडियोस दूंगा, तो वो सब चीज़ समझ में आए और इस पर कोई कॉस्ट लग नहीं रहा है। आप लोग मेहनत करें प्लीज़, वीडियो बनाने में भी बहुत मेहनत लगती है, थोड़ा मेहनत आप भी करें, चैनल का प्रमोशन भी हो जाएगा मेरा, आप लोगों को जो है सीखने का मौका भी मिल रहा है। बहुत बहुत धन्यवाद इसके लिए, thanks a lot.